हमारी में क्यारेक्टर लिंडा को उसका हजबन जबर्दस्तिकर एडल विम करने के लिए मजबूर करता है इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंट्रोल कर रहा था क्या आप इससे वो बच पाएगी या हम आज के हमारी मूवी लवलेस जो 2013 की एक हॉल्यूड ट्रू इंडरस्टी में आप काम कर रही थी उसकी मूवी बहुत ज़्यादा हीट हो चुकी थी अब भी वह बहुत ज़्यादा दुखी है अब इसके बाद यहां पर वह कैसे पहुची इसका फ्लैश बैक हमें दिखाय जाता है एक दिन लिंडा की मदर घर पर नहीं थी तो सुमिं लिंडा की मतर काम से ज़रा जल्दी घर पर आके लिंडा को इस तरीके से देख कर उसे बहुत डाटती है थोड़ी दर में लिंडा और उसकी फ्रेंड स्केटिंग करने के लिए गये हुए थे एक बैंड बहुत ही अच्छे से प्लेई कर रहा था पैट्सी वहां के इंप्ल अच्छी लगती है जग उन से कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो इसके बहुत ही जादा पैसे मिलते हैं लिंडा कहती कि क्या है सच्वुश में पॉसिवल भी है लिंडा पुछती कि मुझे देखने के लिए कौन पैसे देगा चक कहता है कि तुम्ह कुछ क्वेस्चन पुछने के बाद ही उसने लिंडा को बाहर बेजा उसकी मदर बहुत ही जादा कंसरवेटिव थी यह बाट ही एक टाइप से चक और लिंडा की एक डेटी थी मूवीज वगरह इन सब चीजों को लेकर बात कर दिया और एक दूसरे की कंपनी उन्हें बहुत ही बोरिंग है पर चक कहता है तो बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग हो इसके बाद उसे घर छोड़ने के लिए उसने नोटिस के था कि लिंडा बहुत ही चूप रह रही थी उससे पूछता है कि ऐसा क्या हुआ लिंडा ने कहा कि गल्दी से मैं एक साल पहले मेरी किसे चक है तो लिंडा को लगता है कि उसके पैरन्स को चक पसंद नहीं आएगा चक कहता है मैं 100% गैरेंटी देता हो कि मैं उसे पसंद आओंगा अगर नहीं आया तो तुमें एक रात मेरी घर पर बिताओगी और आया तो वही हम करेंगे लिंडा इस पर बहुत असी निनर के बग चक कहता है कि मैं आर्मी में था क्योंकि लिंडा के फादर भी आर्मी में थे उसने कहा कि आपके पास तो वार की बहुत सारी स्टोरीज होंगी मेरे पास वैसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ उन्हें इंप्रेस करना चाहता था इसके बाद ये दोनों कीचन में इसके बाद चक लिंडा को मुवी देखने के लिए लेकर जाने वाला था उससे अपने घर वो लेकर आता है ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे तो लिंडा ने कहा कि मेरी बॉड़ी पर सकार है उसे थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता चक कहता है कि तुम जैसी हो वैसी बहुत ही जादा ब्यूटिफुल हो रात में घर आने के लिए लिंडा को जड़ा लेट हो गया तो उसकी मदर उसे बहुत मार दिया गुशे में उसने घर छोड़ दिया और चक के साथ और रहने लग गई थी एक दिन चक के आपर बार्टी चल रही थी पार्टी में लिंड कर लिंडा के पास आजाती है उसने कहा कि वहाँ पर मच जाओ लिंडा ने इस तरीके की मूवी फर्स टाइम देखी थी चक से कहती है कि अच्छी लड़किया यह सब नहीं करती है चक ने कहा कि तुम्हें यह सब करना नहीं आता क्योंकि तुम्हारी प्रैक्टिस हुई नह अब इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर जाता है लिंडा को एक दिन पूली स्टेशन से कॉल आया चक को पकड़ लिया गया था तो इसकी बेल कराने के लिए उसे जाना पड़ा उसने पहले तो इस बात पर विली भी नहीं किया था वो चक से पूछ थी कि तुमने किया क् चक ने उसे अल्रेडी बता हुआ था कि उसके काम के बारे में और कुछ भी क्वेश्चन नहीं कर सकती लिंडा को लगता था कि चक डांस करने वाली लटकियों को सप्लाइ करता है पर अब उसे पता चला कि उनके प्रोस्टूरूशन में भी उसका हाथ है चक ने कहा कि उन् लिंडा को एक प्रोडेक्शन कंपणी में लेकर गया था अडल फिल्म की कास्टिंग के लिंडा को ऑडिशन देनी के लिए कहता है फिल्म के डारेक्टर ने लिंडा को बाहर भेज दिया और चक से कहते हैं कि यह लड़की नहीं चलेगी आजकर लोगों को सब कुछ आर्ट स्टार्टिंग हो चुकी थी यहाँ पर इनका इन्वेस्टर है जिसका नाम था एंथोनी लिंडा से कहता है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है तुम्हें एक बहुत ही बड़ी स्टार बनोगी मेकप करते हुए लिंडा के फेस पर जरह फ्रेकल्स थे इसे छुपाने की कोश साओक है कहता है लिंडा के बारे में वही चीज बहुत ही जादा ब्यूटिफुल है उसके फ्रेकल्स सीन के पहले लिंडा जारा नर्वेस थे तो मुवी का हीरो हैरी उसके पास आता है उसने कहा कि सब कुछ एकदम अच्छा होगा जब हम दोनों सीन में होंगे तो स्लूली स्लूली बाकी की सब चीज़े फेड हो जाएगी मुवी के पहले कुछ सीन शूट होता है अगली दिन लिंडा का हीरो के साथ इंटिमेट होने का सीन था इनके स्पॉंसर एंटोने ने कहा कि अगर लिंडा के अपास चग भी होगा तो प्रॉलम हो सकती है फिर उनका एगाद स्टार्ट हुए और लिंडा के स्किल देखकर सब लोग हरान हो गए थे लिंडा के सामने हीरो भी फर्स सीन में जाधा पॉफॉर्म नहीं कर पाया था यह सब सक्सेस्फूल हुआ और रात में यह सब पार्डी करते हैं चक लिंडा से कहता है कि आंतोनी के पास आकर बेटो पर लिंडा उसे मना करती है रात में रूम से चक और लिंडा की चिलाने की आवाज आ रही थी सब को लगता है कि वो एंज्वा कर रहे है इसके बाद मूवी के पोस्टर के लिंडा का शूट स्टार्ट हुआ वो ज़रा अंकमफ़टेबल थी तो फोटोग्राफर लेरी कहत है कि जिस तरीके से मूवी में तुमारे क्यारेक्टर की डिवलप्मेंट होई है उसी तरीके से तुम फिल करो लिंडा का बहुत ही अच्छे से फोटो शूट होगा और अपनी फोटो उसे बहुत ही ब्यूटिफुल लग दिया इन सब से वो बहुत ही खुश थी मूवी उसे मिलना स्टार्ट हो गया था चक एंथनी से कहता है हमें बहुत ही कम पैसे मिले और आप लोग बहुत कमा ओगे एंदो ने बहुत इस ट्रीक था कहता है मैंने पूरी मूवी स्पांसर के थी इससे पैसा तुम्हें कमाने वाला हो मूवी बहुत ही बड़ी हीट हो जाती ह और लिंडा के इंटर्यूज वेगरा स्टार्ट होने लग गए लिंडा का आप सपना था कि उसे एक्चॉल मूवी स्टार बनना है लिंडा के पैरेंस को इसके बारे में जब पता चला तो बहुत ज़्यादा धुखी हो गए थे एक दिन इनके प्रावेट स्क्रीनिंग की पार्टी थी जहाँ पर लिंडा हुव हेपनर से मिली यह प्लेबॉय मैगजीन का एडिटर था लिंडा उसे देखकर बहुत एक्साइड़ हो जाती है आज पूरा प्रेमियर एक दुसरे की साथ ही थे हुव लिंडा से कहता है कि तुम एक्चॉल में मूवी स्टार बन सकती वो इसके लिए उसे हेल्प कर सकता है अब इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर चुक है यह सब काम वो नहीं करती और अब वो एक बूक लिक रही थी बूक लिकने से पहले उसके पब्लिशर ने उसे वो सच बोल रही या छूट इसकी टेस्स लेने के भी हो गई थी तो इस बात से उसे बहुत बुरा लगा था चुछ उसे गहता है कि तुम मेरी वाइफ हो मैं तुमें सिर्फ पैशन दिखा रहा था मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूं लिंडा ने इन सब बातों को समझ लिया जब इन्हें फाइनशल प्रालम आए तो च सब नहीं करती तो चग उसे बहुत ज़्यादा हर्ट कर देता इन सब से तंग होकर लिंडा एक राद अपनी मदर के पास आ गया मदर को पता चल गया कि कुछ ना कुछ तो गड़वड है वो पुछ दे कि हुआ क्या कुछ दिनों के लिए में यहाँ पर रह सकती हो लिंडा हजबन ही तुम्हें समाल सकता है अगर तुम बिना हजबन के हमारे घर पर रहोगे तुम्हारा जीना बत्तर हो जाएगा वो को चाहता था और शायद तुमने वहीं नहीं किया और इसी वज़े से तुम यहाँ पर आ गई हो अपने पदी को तुम्हें खुश रखना इस बात को लेकर उसकी मदर बहुत ही जादा स्ट्रीक थी लिंडा बहुत रोती है सिर्फ एक रात के लिए यहाँ पर रहना चाती थी पर उसकी मदर उसे अलावड नहीं करती चक का कॉल आया तो मदर ने उसे ले जाने के लिए का घर आने पर चक उसे कहता है तुम अब ए हमने प्रिवेसली देखा था कि लिंडा ने चक को एंटोनी के पास आकर बेढ़ने के लिए मना कर दिया था उस राथ चक लिंडा को बहुत मारता है एक दिन लीनडा अपने फ्रेंट पैट्सि से मिलने के लिए गई हुई थी तो चक भी उसके साथ या पैट्सि से आ घाति है कि मैं बहुत ही लखी हूं कि Chuck मेरा हस्बंड है एक दिन पार्टी में चग एंथनी के साथ पैसों को लेकर बात कर रहा था है हैंथनी ने कहा कि मैंने अल्रेडी लिड़ा से बात की हुई है अगली मूवी में मैं उसे डबल पैसे देने वाला हो लिड़ा ने चब को इसके बारे में बताया नहीं था तो उसे बहुत मारता है चक ने इनके मुवी के स्पॉंसर से पैसे लेकर अपने लिए घर वेगरा भी बाई कर लिया था एक आत्म में उसके करनी पड़ेगी लिन्डा की मुवी का जब प्रीमियर हुआ था तो यू हैफनर भी सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था इन सब बातों से बहुत ज्यादा डिस्टब हो गई थी एक रात घर आने पर अपने पैरेंट्स को कॉल लगा दिया उसके फादर कहते हैं कि म तो हमें एक और पार्टी में जाना है उसे एक होटेल रूम में गया और वहाँ पर उसका सोधा किया वहाँ बहुत सारे लोग थे लिन्डा को उसने गन लगा कर धम गया सब मिलकर लिन्डा को जवर्दसी करते हैं एक तरीके से उसे मना करने के लिए उसे सजा दे रहा था यह जब घर पहुचे तो लिन्डा वहाँ से भागने की कुशिश करती है पर चक ने उसे रोक लिया नीज़ेगर कर वो हर्ट हो गई थी वहाँ से पुलिस की गाड़ी भी गुजर रही थी वो पुछते कि क्या तुम लोग ठीक हो पुलिस ओफिसर ने लिन्डा को पहचान डारेक्ट लोग एंटोनी के पास आये एंटोनी कहता है तुम्हें सिर्फ और एक मुवी करने है उसके बाद दुम इंडिबेंडन जी सकोगी लिन्डा ने उसकी सारी सिच्वेशन उसे समझा दिया और एक मुवी नहीं कर सकती है एंटोनी डिसाइड करता है कि उसे सपोर् रूम में आया पर यह रूम एंटोनी कहा था एंटोनी ने अल्डेडी रूम को शिफ्ट कर दिया था वो गयता है कि तुम अब कभी भी लिन्डा के पास नहीं जाओगे उसनों से बहुत मारा और इसके बाद 6 साल गुजर गए थे लिन्डा अब एक्च्वाल में अपने ब पता चलना चाहिए लिन्डा की बुक फेमस हो गए और इसकी टिवी पर इंटर्व्यू आती है लिन्डा से बुचा जाता है कि जब यह सब चल रहा था तब उसने क्यों आवाज ने उठाई थी लिन्डा कहती कि सोसाइटी में बताया जाता है जैसा हमारा पती कह है वैसा ह हमें सब कुछ करना पड़ेगा यह इंटर्व्यू लिन्डा की मदर सुन रही थी यह बात मदर नहीं उसे कही थी तो इस वजह से उससे बहुत ही जादा गिल्टी महसुस होता है लिन्डा ने कहा कि मेरे साथ जो भी हुआ उस वाक में बहुत ही छोटी थी वह एक चीज मेर पूरी लाइफ डिफाइन नहीं कर सकती यही मैसेज अपने बुक से ओ देना चाहती थी इतने साल लिन्डा के बैरस ने उससे बात नहीं की थी उस इंटर्व्यू के बाद वो लिन्डा को घर पर बुला लेते एक दूसरे को गले लगा कर यह सब बहुत रोए फिर से एक फ बता कर जाती है कभी-कभी हमें लगता है कि हमारे हाथ में कुछ चीज़े नहीं है सब कुछ हमारे साथ बुरा हो रहा है पर फिर भी वो टाइम निकल जाता है इसके बाद हमारे लाइफ में हमें एक पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं कभी भी परस्नल नहीं मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये